कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में कि इसमें हम आपको साथ ही आपको नियू रिक्लूप्मेंट के भरती के बारे बदाते हैं तो आज का हमारा सबसे इसके साथ ही जो परते हैं जिस तरह से परते हैं जो होता है और एक रे रे रेलाइट जो वेव होते हैं उसके बारे में जानेंगे साथ ही में इसमें जो यह जो भी अध्यान करतें हैं और आपना अध्यान कर आ ना यह सकता है पिरवान लखाल सकता है और चरेंगे हम सुरू करते हैं और इसके वाजने सब्सक्रण जानते हैं सबसे पहले प्रिभासा की बात कर लिए हैं आप एक चोटे से अपने सथे प्रीवहासा क्या होता है प्रिबासा आप आपने खुद जो ज्यादा याद है तो भूप कर मुथ कम यानि जो भूमी का कापना यानि भूमी जैसे भी कापे दूसे भूंप कहेंगे अगर माण़े को सकता है जैसे अगर कुस्का करें चुराउए जो अने का का दहा लेजिन है या तो वह आंदरी विंसे हमारे जो प्रिथिवी के अंदर में बना बटें हैं आपको पता होगा कि आंद deposprodu lets पाए जाता है और वह हमेशा जो क्या है पहच कई मोठी मोठी परते जैसे हमारे यहां घर होता है इसी तरह से प्रिथिवी के आतरिक सनचना में भी एक लेयर है, मोटी सी लेयर है, उसके उपर हमारे यहां प्रिथिवी पे जो अस्थर भाग है वो और समुत्री भाग है, यह सब टिकी हुई है, और जैसे यह दो प्लेटे आपस के नदीक में आती है, तो यह कक्राव होने के कारण हमारे यहां भुकम उत्पन होता है, और अगर वो दूर हटता है, तो भी हमारे यहां जुवाला मुख्याती, वो मैं अभी आपको इस सेशन में बताऊंगा, कि अभी इसमें परिवासा की बात कर रहे थे, तो हम जान लेते हैं कि परिवासा में हम मुखरुप से क्या मुखरुपन होता है, और इसे ही हम भुखंप करते हैं, या इसको आप सौट भाता में यह कर सकते कि भूमी का अपना ही भुखंप है, तो यह हम परिवासा की बात कर लिए, साथ में हम भूपरपटी की सरचना है, जो से हमने पहले भी क्लास में दिया था, फिर भी हम आपक यानि भूपरपटी यह हाला कि बहुत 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 बैला में एरिये देल गें, बिल्कुल छोटा है, तो पत्ली से है, चोटीस किलोमेटर के अंदर होगी भाग है, तो मैं आपको इसे छोटा कर देता हूँ थोड़ा, यह हमारा भूपरपटी है, बीच का भाग मेंटर, कि में जिसे में प्रवार भी पुलते हैं प्रवार और मैगनेसियम है और आंतरी भाग में निशत पाया जाता है और सेंटर का जो भाग है बूल लगवक 83% हमारे भावली जो ज़ो गना है उसमें कवर कर रखा और केंद्र लगवक 16% के आसपास है यानी इस परकार से आप कर सकते हैं कि इसे मटपामूटी एफ परसेंट और यह आप 83% और यह हमारा 16% के आसपास कवर कर रखा है कहीं कहीं पॉइंट फाइब तो यह इसकी बज़ा से लगवागा पॉइंट परसेंट आ जाता है तो आप ऐसे राउंड की तिकर मियाद रखें एक परसेंट तिरासी परसेंट और सोला परसेंट के किंद्र भाग है साथ में इसमें आपको इसकी आंद्रिक सनुषना के बारे में बता करते हैं कि जो परत है इसकी जानकारी कैसे मिली हाला कि हमें पता है कि प्रिथवी के आंत्रिक भाग में हम जाते हैं यानि 22 मीटर के अंद्रूनी घहराई तक जाने में हमें लगवाग एक डिगरी की तंपरेचर इंक्रीज हो जाता है बढ़ जाता है जिसके कारान से हमें पुर्वानमान लगाया गया है कि अंद्रूनी भाग में बहुत ज्यादा है और वहां तक किसी भी यंत्र का उपकरण का भेज पाना संभव नहीं है इसमें हम दो तरह से हमें पता चलता है भुकंप के बारे में या जो इसके अंदर अर्थपिक या बनावट के बारे में इसकी भुकंप को हम थोड़ी दिर के लिए साइड करते हैं और यह जानेते हैं मिली कि हमें इसके अंदर में क्या-क्या है नहीं है तो इसके पर्तों की जानकारी तक ही हम बात कर रहें हैं टो कि जानकारी कैसे मिरी तो हमें परिभासा की बाद हो गए कि हमारे भूमी का घूता है है चलिए हम पर तो की जान लेते हैं कि जो प्रतने की तो आप जालेते हैं कि दल में वो बोलते हैं नहीं कि अप्रत्यक्ष्य एस और प्रतिक्ष बोलते हैं इसने और इस अप्रतु में बात कर रहें तुछ प्राकृतिक में पहला आएगा अगर प्राकृतिक की बाकर रहे हैं जाया क्रफ़कायी कंगी तुक्ति चाणकारी कैसे मिला बंूकी। सबसे पहले जुआला मुखी। कि क्यूएं मुख्ष्रा बहक मुख्ष्रे का सिर्फ जादा जालकाई मिल पाया है तीसरा है हननन नेक्स्ट है कि अच्छा इसमें आपको दिख रहा होगा यह होता कि है पहले मैं बता देता हूं ज्वाला मुख्य हाला कि आपको आगे मैं बताऊंगा कि ज्वाला मुख्य भुकम्प लगभग एक जैसा ही चीज है जो प्रिथिवी के आंतरिक जो प्लेटें हैं जिसे हम बहुत सकते हैं कि जिसपे हमारी प्रिथिवी और जो जलिये भाग है जिस पर यानि कि आपको पता होगा मैंगमा चेमबर हमारे मेंटल भाग है उसमें कोई भी ठोस सॉलिट चीजे नहीं है वह अर्ध तरल यानि टेत पर्त Ugh ऑस drugs को टेयीं निश्क परण ऑपस मीं तक और शोंठे तो हमें भॉकम कार्ण होता है और इसे बोलते हैं अभी सारी चा मोते हैं अभी सारी प्लेटी को आपस में कि ऐसी जोड़ेंगे जो आघर यह दो टंसे बांगेघी यह जुझे इसकी सारी झाली और अघ्र यह प्लेट निसरों से दूर भागिológ मुझा यह बाहर क्यों जारी यह बाहर क्यों जा McKee यानि पहले यह टच थी, बाद में यह क्या हुआ, आपस से दूर भागने लगी, जिसके कारण इसके अंदर की जो मैगमा है, जो लावा, मतलब मैगमा जैसे तरल पदार्त जो बस्तू अंदर में, जो temperature आप तो पता है कि अंदरूनी भाग बहुत ज्यादा heating है, temperature जिसके कार रहा है उस मैगमा को, इसके वज़ा से हमें ये प्लेटों के हटने के कारण आया, तो इसे बोलेंगे अभिसारी, दूर अगर नजदीक में सटेगा तो अभिसारी, दूर हटेगा तो अभिसारी, एक तिस्वी स्थिति भी बनती है, जिसे ऐसे बताए जाता है कि ये कुछ तो इसे हम सरचित बोलते हैं, जब प्लेटे आपस में दूर हटेगी, भुकम किसे हैं बोलेंगे, जब प्लेटे आपस में तकराएगी, तो भुकम किस्थिति आएगी, तीसरी के आती ही खनन, खनन का सेंस यह है कि हमारे प्रिथवी के भाग को खोद के अंदरूनी भाग तक पहुचने को हम खनन बोलेंगे, तो खनन की जो प्रक्रिया हुई है, अभी तक बरतमान समय तक दचनी अफ्रीका, दचनी अफ्रीका क एक जगा है, इसका नाहर पोनेंग, दचनी अफ्रीका के पोनेंग जगा, जहां लगभा के चार किलोमेटर अंदर तक ही हम जा पाए हैं, और यह पोनेंग जगा पर यह क्या है, कोड़ फिल्ड है, मतलब सोने की खादान है, और यहां हम अपने आज की इस्तितिक अलमसार हम दचनी अफ्रीका के पोनेंग छेतर तक चार किलोमेटर अंदर जाकर खुदाय करके निकाले हैं, और इसके बारे में हमें जो भी बस्तुए या अपने प्राप्त हुए है, उस कुछ खास मिलेगा रही है, और नीचे अगर इंडिया की बात करें, घरन के अंदरुनी में ही भाग में, तो आपने इंडिया में नाम सुना होगा, केजी अप मोवी भी देखा होगा, आपने केजी अप, केजी अफ का फूर्फुम क्या होता है, कोलार गोल फिल्ड, इसका ही लगभग हमारे करनाटका में, लगभग में 3.3 किलोमेटर की खुदाई की गए, क्या नाम है, इसका कोलार, यह भी एक सोने की खादान है, और यहां हम लगभग साहे तीन, तीन किलोमेटर की घराई तक ही जा पाए है, तो यह भी ज़्यादा कोई गहरा है नहीं, तो खन दिकाने के लिए हमने बोलिंग करते हैं, उस कर दें गया और यह हमारी प्रिथ्वी की उपरी सत्र है, जिसका उपर में आपको पता होगा, आर्किक महासागर है, आर्किक महासागर अब आप बोलेंगे महासागर में थोड़े न खुदाई होगे तो ये खुदाई कहां हुई है नौर्वे और रसिया नौर्वे और रसिया यानि रूस की जो पास में एक छेत्र है जगा है जिसका नाम है कोला कोला च्छेत्र है और यहां लगभग ड्रिलिंग के माध्यम से यानि कि जो ड्रिल किया जाता है जो ड्रिलिंग करने के बाद हमें लगभग इसका 12 किलोमेटर 12.2 है 12.2 किलोमेटर की सभलता मिली और वही हमें कोई ज्यादा नहीं पहुंच पाए लेकिन हा जितना अभी बू जो अंदरुनी भाग प्रिथ्वी के जो आंत्रिक सनल्चना तक पहुंचने का था पहले परसांत महासागर का मेरियांगर्थ है जो लगभग 11.022 मीटर यानि कि लगभग 11.011.015 मेरियानगर्थ का कितना है 11.022 मीटर में अगर हम इसे किलो मेटर बुले तो किल्व सर्ट के अंदर में हम पहुँचपाएं थे परसांत मासागरें पढता है और यह कहा है और भी आद्थ यादी प्रसागरें मिर्याना गर्थ वन अधिक्षु पहुच पाएं यानि हम उसे थोड़ा सही ज्याद ज्ञाद कि बारा किलोमेटर में आर्क्टिक महासागार यानि कि नौर्वे और रस्या का बीच में पढ़ता है कोला जब्या है वहां पे हमने ड्रिलिंग के माध्यम से अंद्रूनी भाग तक पहुंचे यह ड्रिलिंग अब यह हमारी जुहारा मुखी से शाठ किलो मेटर तक लगबा शाठ किलो मेटर के अंदर की निकलती है यह जालेते हैं कुछ इसके तुनाने तो देखें अन्दर लोगत अН्दर भाग है तो हम भुकमप्य तरंगों से हम अत्याधिक यानि सिस्मों लौज़िक के तहद हम अ करेंगे आपको यह जानकारी चाहिए कि भुकंप अगर समुद्री या जलिये जगा पर आएगा तो उसे हम सुनामी करते हैं तो अभी हम प्रत्यक्ष रूप को कि इसके अंदर में जब घ्रत्यक्ष रूप बढ़ तो इसके अंदर की जो दाव यानि कि उसके अंदर की जो दाने का पावर होगा याणी दाव यानिजुव प्रिशर इसके अंदर और प्रेसर भी ज्यादा होगा और उसकी ताप यह जदा होगा तो इसी हिसाब से हमने अनुमान लगाया कि प्रिथिवी जरूर अगर 32 30-32 मीटर अंदर जाने पर एक डिग्री टम्रेचर बढ़ रहा है इसकी घनत भी बढ़ रहा है और प्रेशर बढ़ रहा है तो इसका मतलब ताप भी बढ़ रहा है है इसी से हम लोग अनुमान लगाए कि अंदर उनी भाग जो है अत्य अधिक गहनत वेला है ठोस है और उसके ताप भी अत्य अधिक है दाव के कारण ताप भी ज्यादा है तो अब इसमें हमने यह तीन चार चीज़े थी को हमने देख लिए आपर्टेक चुरूप से और इसम है जो गुर्तवा कर्शन के कारण हमारे जो अंत्री भाग है उसमें मैग्नेटिक फिल्ड पाया जाता है जिसके कारण हमारी प्रितिवी के बाहरी भाग बस्तुए जो है इसमें 30 हुई है वह आपको पता है साथ में यह भूकंपी तरंगों के बारे में इसी में हम अध्यन करेंगी तो कि फुकर प्रतेक्ष में नहीं आएगा ठीक है उसके बाद इसमें आता है कि यह आखिर यह जो ताप है वह क्यों बढ़ रहा है तो इसके उपर दवाब जादा है या तो इसके अंदर रेडियो एक्टिव प्राद है उसके कारण भी इसके अंद्रूनी भाग म प्रतों की जानकारी हमने ले ली है अब भुकंपों कारण जान लेते हैं कि आखे बुकंप क्यों आता है तो थोड़ा से इस टॉपिक में हमने बताया था आपको अब उसी को हम थोड़ा विस्तार से समझते हैं झींख को कि मुख्रूप से ढुबाप आने का दो रीजन हैं कि तो पहला रीजन क्या है पहला रीजन है और कंशन ऑर दूसरा है मालव मालव इसका जिम्नवार है पहला है मैं तशीक ए तो प्राकिर्तिक और दुसरा है मानुगी तो सभी है मानद दोनार ही है क्योंकि आए गाएगा प्रापिर्टिक जैसा कि पहला आता है बलिद पर्वद पर्वत का अधारन दिया जाता है कि हमें जो आपने आरवली फिल्कूर्व स्लोउइए मुता है कभी-कभी इसके आने के कारण निया परवत अपस में ऐसरे दो पहाडों के अंदरुनी भागे जो पहाड़े हैं मतलब माटी परते हैं उसके धिर धिर उठने के कारण क्या है बरित-पर्वत बनता है जो कि आप अरावनी का उदारा ले सकते हैं जो के राजस्थां का शेत्र पर पढ़ता है तो ये नवीन बरृत-पर्वत अगर बनता तो इसके कारण भी भूकम्प यानि की भूमी थोड़ा काप सकता जिसके कारण भूकम्प आता है सेम उसी तरह से निफ्ट एक रीड महोदे हैं जो ने दिया रीड प्रतियास्था रीड प्रतियास्था का जो मतलब अभी उदारन है जो मतलब इसके आने का कारण बताते हैं यह रीड महोदे मतलब फवर वेध हैं यह भी यह बताते हैं कि जो किसी भी अंदर में जो पाए जाने वाली जो मतलब दो प्लेटे हैं उसको अगर एक निश्चित एक निश्चित करेंगा फ़रिख एक जाता है अगर उसके अंदर में जो आजम से तो वो जे लेगा अगर उससे अधिक उसको खिचा या उसके अंदर में जो किकर प्रतियास ने ने बताए था रीड ब्रत्यास था प्रचलन को इनका जो है सिधान था कि किसी भी प्लेट में एकलाइड तुर तक तो दूर लेगा लेकिन अगर उसके बीच में अगर प्रेशर दिया जाता है तो वह क्या होगा आपस में टूट जाएगा और टूटने के कारण यह उपर की और कुछ मतलब जो पतार्थ है बाहर निकालता है या जो भी इसके में परिवर्तन होता है, जिसके कारण यह भुखम्भ आ जाता है, नेश्ट है soft जुवाला मुखी, जो कि मुख रोपसे जिमिवार था, जुवाला मुखी, जुवाला मुखी के लिए हमने आपको बताया था, एक अभी पसारी होता है एक अपसारी होता है तो यह जो जिजन है जो प्लेट को जो है आपस से अगर हटता है दूर हटता है जिसके कारण से जो अंदर की जो मेगमा हो बाहर निकलता है और इसके कारण भी भूमिक आप जाता है तो यह भी एक भूकम्ब का मुख कारण है ने है इसके अंदर कि भूमी के अंदर में जैसे हमने खनन किया प्रकितिक रूप से जो खनन हो जाता है निकल जाता है कुछ चीजें और उसके कारण अगर इसके अचानक से फिर जब गिरता है तो भी भूमी का कापना इसमें संभव हो पाता है यानि इसको भूव स्खरन का भी रीजन हो सकता है जिसके कारण अर्थक्रिक आता है अब यह इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो नियम है जिसके बारे में मैं इतनी देर से आपको बदा रहा हूं जिसका नाम है प्लेट्रेक्टॉनिक प्लेट्रेक्टॉनिक का सिधान सबसे पहरे जाने ते दिया किसे ने तो हेंडरी हैंस हेंडरी हेंस महोदय ने दिया और हेंडरी हेंस महोदय अमेरिका के अमेरिका के बैग्यानिक है जो नोंने प्लेट्रेक्टॉनिक का सिधान किस ने दिया हेंडरी हेंस महोदय ने दिया और इनोन बताया कि जो प्रिथिवी के अंदर में पाए जाने वाली जो अस्थर भाग है जिस हम लोग ठीके हैं वह एक प्लेट पे है और वही प्लेट आपस में जब टकराती है जिसको हम लोग अर्थ की रूप में जानते हैं और इनका ही सिधानत है जो अभिसारी और अपसारी के बारे मैं इतनी देर से बता रहा हूं यह प्लेट टेक्टॉनिक यानि कि हेंडरी हैं है कि दो प्लेटे अगर आपस में सट रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं अभी सारी अभी सारी और जब दोनों प्लेटे आपस से दूर हट रही है जिसमें बोलते हैं हम अब सारी तो यह अब है करें है कि अभी सारी तो अभी सारी वालें प्लेट हटेगा तो यह दुभाला मुखी और अभी तोनों के दिया अब मानविये काड़ा जान लेते हैं मानव के किये गए कि रिया कलाब पर भुकम पाताब क्या है जैसे बांध अगर हम ने कुई से जगां बना दिया और अचानक सा पानी तूड़ गया या आसपास की एरिये में जो है थोड़ा बहुत कमपन हुआ जिसे भी हम एक अर्थ क्लिक बोलते हैं और इससे भी प्रिथ्वी काप जाती है नेश्ट है विस्पोर्ट अगर हम अान नेश्ट है विस्पोर्ट करते हैं जिसके कारण अर्थ आ जाता है जैसे हम भुकम करते हैं निकाए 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 जैसे अब कोई ला या इस टाइब की चीजी है निकालते हैं और अचानक से यह बैठ जाता है यानि कि खनन के बाद अगर कोई भी बस्तू उसके अंदर आप फिल किया जाए और वह अचानक से अगर भासक जाए बैठ जाए तो उसके कारण से हम इसको क्या बोलते हैं निकाय रिज्टियर हैं और इसका वारत विए हम अफिशन में मतलब आपके जगों पर अर्थशी थ्वी आ सकता है भुकंप और सकते हैं तो यह हम इसके बारे में जानी कि और बाद प्रत्यास्त पर्चलन और प्लेट टेक्टोनिक्स जदान जो कि मुख रूप से है भुकम्ब का यह बेस्ट मना जाता है इसके कारण इतना कोई इसका रोल नहीं है तो प्लेट टेक्टोनिक्स जदान आपने समझ दिया अभिशारी और अपसारी वाला जो कि इंपोर्टेंट अगया जो आगया जो भुकम्प हमारे पास आया और इसके और मुख रूप सिसक्ट जो इसके अंदरूनी भाग में क्या होता है प्रिथ्भी के अंदरूनी भाग में इसके बारे में जालेते हैं सबसे पहले रित्मी के अंद्रूनी भाग में जो चलने वाली वे हैं यानि भोकांप का जो तरंगे हैं उसके बारे में जा लेते हैं तो हमारे जो जानकारी अभी तक जो ग्याद हुआ है उसमें मुख रूप से तीन कहीं हम अध्यान करते हैं पी एस एल यानि की प्राइमरी जो अर्थ कुगाता है वह में रूप से एल और आर ही जी में वार है मुख रूप से तो सबसे पहले हम यह देख लेते हैं कि जो हमारी प्र एस जो यह वह है उसकी क्या स्पीड है और क्या से वह प्रित्मी के कॉनकोर से भाग है पहुँच पाता है या यह नहीं पहुच प प्राइमरी हो गया एस और एल यानि लव एक वैग्यानिक है इस तरंग का खोजा था इसलिए इसका नाम दिया गया तो अभी हम इसके जा लेते हैं कि पिर्थली के जो आंत्रिक समझना है है उस हिसाब से हमें आपको मुख्रूप से वाटा था जो उपर वाला था वो कॉम सभन था यानि कि भूपर पट्टी उसके वाद सबसे ठोस जो था वो क्या था उसका नाम था केंद्र अब इसमें हम जो कि जो फिगर है इस पर हम फोकस करते हैं अब आपको पता होगा कि मेंगमा चेंबर किसे पाए जाता है मेंटल भाग में जाता है और मेंगमा चेंबर यह पूरी भागे जो है ऐसे है कि ना ही ठोस है ना ही द्रव और इसके अंदर में जो है कई प्लेटें तैरती रहती है आपस में तकराती रहती है दूरहती रहती है या बहुत जल्दी तो नहीं लेकिन हां कई जगों पर आपको पता होगा कि धरती पे हर एक मिनट में ही भुकंप आता रहता है यानि कि धरती पे कहीं कहीं मतलब इस तरह से भुकंप की जटके देखे जाते हैं पर कहीं ज्यादा होती है और कहीं कम तो उस हिसाब से इसकी कैज़वल्टी और बीना कैज़वल्टी की भी आपदरना करते रहते हैं तो अबॉलेंगे स्कोड्ल लम है रोखो बोलेंगे इसे बोल सकते हैं केंद्र यानि भुकमन्प्येक केंद्र यहीया कंद्र वह गया और यहां से जब निकलेगा भुकम्प्येक Gue ह Past निकलेगा तो जो सबसे नजदीदर पे पहुंच था इस बोलते हैं stuck इस necessенное आधी केंद्र या इपी सेंटर बोलते हैं यानि कि जहां पर भुकंप शुरू हुआ उसे बोलते हैं और यहां से जो निकल के सबसे पहले जिस जगा पहुंचा देखिए यह एक भुकंप जहां से शुरू होता है ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं से सीधा ही जाएगा यह एक बेभ और अगर आपने जहां पर पत्थर मारा वही से अगर नजदीक उसका अस्रथा भाग होगा तो और यहीं पर तकर आके धीरे-धीरे-धीरे-थीरे खतम हो जाएगा लेकिन जहां दूर है उसको वहां तक जाने हो सकता है समय जादा लगे पर जाएगा जरूर उसके अंदर पावर भरे ही कम हो जाएँ यहां से जो अर्थ क्विट यहां आता है अधी केंद्र तक तो अधिकेंद्र पर सबसे ज़्यादा प्रेसर होता है पावर होता है बाकी जगह bob पर भी जाता है मगर धीरे-धीरे पहुंचता है तो इस तरह से हमारे पास जहां से शुरू हुए इसे फोकस बोलते हैं और इस फोकस में तीन वेव पी-एस-एल और अगर आर भी सामिर करें तो करें नहीं तो यह ऐल लगप एकी साथ रहता तो प्रांडली और लगफिए और तीनोव कर तीनोव के बाद जो सबसे नजदिक अस्थाम पर पहुंचती है सबसे पहले पहुंचता है पी क्योंकि पी की जो स्पीड है वह है आठ किलोमेटर पर ती सेकेंड सेम उसी परकार एस की चार किलोमेटर पर ती सेकेंड कई जगा पर आपको पी का छे किलोमेटर और इसका इसका आधा यानिकि तीन किलोमेटर का आपको दिखाएगा पर मैंने दो तिन देखा उसमें आपको आठ किलोमेटर परती सेकेंड और एसका लगभग 4 किलोमेटर का स्पीड दिखाता है एल वेब का 1.5 से 3 1.5 से 3 किलोमेटर परती सेकेंड देखिए यह बढ़ता घठता रह सकता है ऐसा नहीं कि यहां पे टकराया और उतना ही स्पीड से जो है हर जगा जो है ट्रेवल करें इस कारण से इसमें बदला भी हो सकता है पर इसमें हमने जो लगभग में 8 किलोमेटर परती सेकेंड चार किलोमेटर परती सेकेंड और 1.5 से लेके 3 km 30 से एल बेव ट्रेवल करती है अब यहां से जब हमने टी के बात की तो पी तो बहुत तेज है तो यह हमारे यहां से जब सुरू होगा यहां बहुत पहले पहुँचेगा उसके बाद पहुँचेगा सेकेंड में S फिर लाज पे पहुचेगा कहीं L और यह आपको जानकारी होनी चाहिए कि जो P और S कीरन है जो बेव है वो हमारे अर्थ पे कोई नुक्सान नहीं पहुचाता है वही अगर धरातल पे L की बात करें तो L जैसे ही पहुचेगा वह पूरी तरह से हमारे धरती पे क्विक लाएगा और अर्थ को पूरा हिला देगा और वह कैसे हिलाएगा वह मैं आगे आपको पिक्चर से भी दिखाऊंगा साथ पहले हम यह जान लेते हैं कि PSL का जो पहुचने का टाइमिंग है उस हिसाब से गलोब के कैसे इसका बनता है तो यह देख लेते हैं इसको साफ कर लेते हैं कि अब जानकारी ले लेते हैं कि यहां से जैसे अगर हमारे इसका जो अर्थ्विक है यहां से सुरू होता है यह है और होकस जो यहां से शुरू हुआ और यहां पर पहुचा तो अगर हम किया और उसने देखा कि sbse Pahle कैसे पहुचता कि नहीं पहुचता है और पिर्थवी के अंदर कैसी सब्ढ़ा vegghan की इसा दिया के सब्थ्विक अब यहाँ पिया गाया यहां पर ship onion do मैं Ben Bennett समय जगा जाना है कि अब उन्हें पूना है इससे करके दूँआ जैसे जिन के पास न दिया कि हमारे पास भी आ गया लेकिन दिक्कत यह होगे कि जब L वेव चला जब L वेव चला तो यह यहां से शुरू तो हुई यहां पर पहुंचा L यहां पर पहुंचते पहुंचते इनका ताइमिंग बिल्कुल बढ़ा गया क्योंकि कम इनका है ना स्पीड फिर इसके बाद ऐसा समय आया कि इधर की और तो यह पहुंची नहीं पाया इसका मतलब बैगयानिकों ने यह बोला कि यह जो पी और इस यह तो ऐसा है कि लगभग अपने ऐसी अस्थल जो मतलब पी का तो है कि जल अपने मतलब बोल सकते ठोस द्रब और गैस तीनु इस्थिति में ट्रेवल कर रही थी पी और उसके बाद एस पहुंचा इधर नहीं पहुंचा इसका मतलब बैगयानिकों ने सुचा कि बीच यह कुछ ऐसे चीजें हैं जिसके कारण यह पार नहीं लग रहा है तो बैगयानिक उपरी पर अब तक तो पहुंची चुगे था उन्होंने यह रिशर्च किया बताये कि भाई जो है और यह पहुंचा यहां से यहां तक तो आया बाद में इस भाग से टकराने के बाद यह थोड़ा मुड़ गया और मुड़ने के बाद सिधा निकल गया इसका मतलव बैगयानिकों ने बोला कि भाई यह कहीं न कहीं अंदर में ऐसी वस्तु है कोछ ऐसी ठो सबस्था में कोई बस्तु है जिसके कारण यह बस्तु है उससे पी बेब का थोड़ा बहुत अकए अब क्या है जैसे आप पढ़े होंगे समय कि एक होता है प्रावर्थन एक होता है अपवर्थन है कि कि किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यमें जब किरने जाती है तो वहां से वह थोड़ी शाय अपने जुब G जाती है और उसके बाद पिर सिधें में कर जाती है तो यह होता है अपबरतन और प्रावरतन क्या होता है कि रिफ्लेक्शन होता है जैसे यहां से कोई भी वफ्तुग आई और यहां से टक्रा करें वापस आगAY तो यह दोनों कंडिरशन किस में होती है और आप्वरतन होता है और वर मियानि कि यह जहां pay took यहां से आगे निकल पर धाशी तकlaw को ठाब हैं ख़ता हैं। बिheru का उत्या कि और दिमोंगे ताकर खडम हो जाती है है। प्रतां एक से सपर्म्राइबिन पर्अब लिए किस निकला जाती है। तो इस छेत्र में यहां से लेकिं यहां तक तो पी आ रहा है लेकिन कुछ ऐसी स्थिती में यहां आने के बाद यहां से मूड जा रही है अब इधर ना कि यह फिर से त्रिछाव भी निकल जा रही है जो भी यहां से शुरू हो रहा है यहां आ रहा है फिर थोड़ा सा जुप से 145 दिघ्री तक का भाग यहां पे पूंच पाता है जिसके कारण इसे छाया छेत्र जिए च्छेत्र क्यों कहा गया क्योंकि इसमें पी यहां 105 दिघ्री से एक्-sope पैताले जिद्ली के बीच में नहीं आ रहा है इधर का जो भाग है उसमें तो एस भी नहीं आ रहा है एस वज़ास से तो कुछ नहीं कहेंगे लेकिन पी डेव का हमने इधर भुकम्पिक जो भी है अब पी भी नहीं पहुंच पा रहा है तीसलिए हमें बोलते हैं कि यहां से 11 11,000 किलो मेटर तक तो सभी भुकम्पिक केंद्र जो तरंगे है वो ट्रेवल करती है मगर इस भाग में नहीं पहुंचने के कारण 5,000 किलो मेटर का भाग 166 के रुप में बन जाता है जो कि आपको हमने दिखाया 105 से 145 डिगरी का बीच में 166 बन जाता है यानि भुकम्पिक केंद्र नहीं पहुंच पाता है इसे हम आपको एस्ट्रेक्चर के हिशाब से भी अभी आपको दिखा देंगे तो इस प्रकार से हमने आपका देखा कि यह कौन-कौन सी करने पी एस और यह तीनों हमारा किस तरह से ठोस में और यह द्रव गैस ती में तीनों में और धरातलिय वेव कैसे ट्रेवल करती है अब हम इसी में जान लेते हैं कि अब जो एक्जाम में पूछा जाता है कि में जो तरंग धैर है वो क्यासी मतलब थெ है प्रकार कि आब श्रयंक पर किसे प्रकार कि है है तो पहले हम तीन चीजे बना लेते हैं पी एस और यहारा इल है इसमें हम लिख दिया प्राइबरी सेकेंडरी और एल वेव या आर वेव बोलते हैं रे वेव जिसे रे लाइट वेव बोलते हैं तो आप इसमें आप अब हम इसकी बात कर लेते हैं कि यह को किस हिसाब से अलग अलग जो बाटा गया है इसके हम अभी तरंगों के प्रकार की हिसाब से बाट रहे हैं जो तीन प्रकार है उसमें हम देख लेते हैं पहला तो होता है इसका हम स्पीड देख लेंगे तो अब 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 शती के हिसाब से अगर चले तो यह प्राइमरी जो है प्राइमरी बहुत ही कम शती पहुंचाता है यानि ना के बराबर तो इसमें हम बहुत सकते हैं इसकी छती बिल्कूल कम है इसकी जो है एवरेज है और इसके लवेंफी छती सबसे अधीक है यानि कि इसको हम लिख सकते हैं अधीक कम और यह ऑस्तन ऑस्तन कहने का सेंस यह हुआ पर दिखे तुन्म में यह बीच बिच में ह्ना ज्यादवा खरी पहुंचा रहा ज्यारा जयाता बचार की कि दोनों स्धिति में यह मेडियम माध्ययम क бол Department करती है कि धाय मोस् में जान लेते हैं क्यह क्या क्या इसमें थ्टोस को पॉस है ? द्रव चलती है भरातल एड़रातल दो इसके बाद आता है उसके नेक्स आता है किस प्रकार का इसके नाम दिए गए है किस प्रकार का इसकी क्या है यह प्रस्त अनुप्रस्त इसके बाद यह आता है यह अनुप्रस्त है जो इस परकाद से अनुध्यर और यह लव भी अनुप्रस्त है वे उसके बाद इसमें आते हैं इसका अाभृति ऐसी है इसके बाद हम जा लेते है इसका हॉँ है कि इसके और यडिकर दहाल नो म्यूंद सबसार शुरूर्ण फैर शुरुक्षिर होता है इस आnyt सेकेंटरा का और लवेव का कहने का तातपर मेरा यह है इसकी आपृती आप रिती के मतलब इसको लिखेंगे अधिक होती है समझने के लिए आपको इसमें संख्या आमने काउंट किया था किया संख्या हो गया नेक्स्ट है तरंग धैरे तरंग धैरे में हम क्या देखते हैं यह जो यहां से यहां तक की जो बीच की जो दूरी है धैरे मतलब धैर दो रहा है तो दो से दूरी मतलब एक वब से दूरी कि वीचकी दूरी कितनी देख रहा है तो दूरी इसके अंदर में बिल्कुल कम है तो सबसे पहले हमने लिखेंदिया कि अनुधर की संख्या सबसे अधिक है दूरी कम है और उसके बाद आयाम आयाम बोलते हैं इस स्थिति में आयाम हमारा इस उपर और नीचे यह मतलब बहुत ज़्यादा हुआ है कि बहुत कम हुआ है कि इस चीज़ को हम देख रहे हैं सामन तो तो चांग हो सकते इसको तो चाहिए इसमें क्या हो सबसे कम हुआ आप उसी ही प्रकार इसमें आ जाते हैं कि आप तिसके तूर्णा में इस से अब तूर्णा करें तो यह जड़ा होगी तो इससे और इससे कम्परिजन में इसकी साथ कुछ आउस्तन में रहेगा ठीक है और इसकी बात करें तो इसकी देखिया आप संख्या कम थी इसकी संख्या देखिये सबसे अधिक मतलब इसकी संख्या अधिक थी और इसकी संख्या देखिये सबसे कम है इनकी अगर ग्यारत ही तो हमारे उनकी सबसे कम संख्या किसकी पाइब आपके क्योंकि इसकी कम होने के कारण ही क्या है पूरी की पूरी पृत्रीवी पे इसलिए भुकम पाता है क्योंकि यह विलकुल आराण से हिलाता है करें कि अधिक है इसके बाद सेम अगर उसकी आयाम मतलब आप पर और कि अगर कोई भी मोटर साइकिल अगर चलाते होंगे तो मोटर साइकल के स्पीड जो नौर्माली होती है आपको एक गेर पे चलाना हो जैसे यह देखिए अब यह आप देख रहेंगे कि इलोटर में कम है पर इतना ताकत के से आगया तो ताकत इस तरह से हुआ कि आप और हम चार गेर चलाएं तो तो नहीं चड़ पावर नहीं है वह सिर्क जटका देकर आपस आजाया इसके कारण इसकी जो स्थिति नहीं दे तो बाती क्या करनी है मगर यह दोनों का आप देख लें क्यूंकि एक नंबर पर गाड़ी जो चलते हैं वह सबसे ज्यादा पावर के साथ चलती है कहीं भी कीचड में पानी में कहीं भी चलाएंगे इसको अलाम से चलेगा और यह इसलिए धरातर सबसे ज्यादा नुकसान करत कि इसके अंदर में पावर ज्यादा होती है ठीक है तो इस प्रकार से हमारा जो है उसके बारे में हम जान लिए एक्जाम बहुत इंपोर्टेंट चीजे हैं इसके बारे में आप अध्या कर लेंगे चलिए अब हम थोड़ा सा बर्ल मैप में देख लेते हैं कि हमारे जो प् अब हमारे बर्ल में अपाला भी अप्र जो है अब प्रिवी में आपको भूप पर पती का जो है जानकारी हो जाएगी कहां से कौन सी जो पेटियां है वो टकराती है तो इसमें हम लिए लेते हैं से पहले पार लेते हमें एक यह हम इंडिया कि यह सावदी आरो यह प्याप्टlish विएा हमा लग बालेम तेहार हो गया है तो देकिए प्लेट्री वह से नहीं तो यह इसलए ना पक्राइब में तोट कर यह बॉत के तोन से जो तोट रहा है तो यह जो देरे-दिबूटर रहा है आपस में विखर रहा है एंजगे तो ब्लेज नहीं बताया है यहां से बिखर के देखें इंडिया यहां आ गया है यह चीजे किसके करण हुआ है प्लेटो के तूटने के कारण तो यह आप हो सकते हैं कि अबसारी के कारण की हुआ है तो चलिए आप हम इसमें जा लेते हैं कुछ महादेश जो कि आपको ज्यांकारे बहुत जरूरी है तो यह दgraph है जो हिंद महाशागर के अफिक पराशांत महाशागर आगा यह तरब से यह यह अधर परशांत महाशागर है ऊपर का आजाते हैं तो हम अर्कटिक महाशागर आर्किटिक महा सागर और नीचे का यह जो बेड़ है यह नीचे अस्थर भाग है उसका नाम है अंटार्किका महा सागर अंटार्किका और इसी सटा वभा अंटार्किका महा सागर भी बोलते हैं तो इसको दचनी सागर बोलते हैं महा सागर सागर तो यह हमारा हेसं हमारे कितने हैं यह से संट महाध्य criteria इसी से हम मिक्ता जलता प्लेटव के नाम हम आपको याद करा देते हैं देखे परसान महसां गर के बीच में भी छो पाई जाएगा उसकी में प liken do रसात महाज़ानी या यह वह पेटी में जिसके अस्थल भाग से यह उसके अंदर जो प्लेटे हैं है और उसके हमारे जो अस्थल भाग यहां के कुछ शेत्र जिसके बारे मैं बताता हूं अगर यह महाद द्वीब की बात कर रहें तो उत्रिय अमेरिका और दश्य अमेरिका लेकिन जो इसके अंदर में जो देश है उसके इसमें नाम है कनाडा यहां है आपका यूएसे यूएसे को सॉटम मैंने लिखा है इससे मैक्सिको और इसके नीचे की वहाल है यह बाग इसको पहुते हैं तुछ यह वाला भाग जो है ऐसे आधे बाक देते हैं यह आपका ब्राजील और यहां पर पड़ता है कि है तब जिलिए उससी परकार क्या है Cemalh यहां पॉर बोरो है है कोने यह आता है है यहां तु माईह सागर यह लियु प्रमूफ जाते हैं है यहां प्रसांथ माईह जारे भी पेती है यह यह हम बडेसे गोलते हैं आभी यह कितने हैं लगवट फार यह ऊपर गभिल्ट होगा आपका है रूस और यह होगी आपका चाइना इसके बाद यह वाला इसमें शुनड़ा पड़ता प्लेट का नाम है सुंडा प्लेट प्लेटा पेटी हिंद मास सागर है फिलिपिंस हो गया है है ये शोटे शोटे प्लेटे हैं सुदान पेटी क्लिपिनज पेटी भरमा पेटी है के बर्मा प्लेटेया है उसके बाद आपका अए उसके बाद यह ब्रचिए है कि यहां से यहां तक यह जो भाग खीची जा रही है लाइनिंग इसे हम दो भाग बांड देते हैं तो क्या है इसमें दो भागें तो इधर का भाग तो यूरोप है आप जानते हैं यूरोप और इधर का जो भाग है वो है आपका एसिया यह दोनों भाग को अगर मिला देते हैं तो एक स लेकिन फिल ही हम अपनी सुद्धा के हिसाब से क्योंकि यहां से यहां तक यह जो लाइनिंग खीची है वो क्या है वो एक हुकम्पी पेटी है जिसको हम बोलते हैं महादीप पेटी महादीप के बीच से खीची गए लाइनिंग तो इसको हम क्या बोलेंगे मद्य महादीप पेटी इसी पर हमारा इंडिया भी आता है नेपाल भी आता है और इसी कारण से हमारे यहां लगदार आर्थ क्रिक आता रहता है नेपाल के भाग में कई जगों पर ऐसे हाला कि अभी कुछ दिन पहले तीन नमंबर को भी आया था और दो दिन पहले भी आया था तो इसमें हमें जो है कर्योंटी भी देखी गई है यह हमारे यह वेल्ट पर पढ़ता है देखिए यहाँ पर यह हमारा इंडिया है यह यहां पर पढ़ता है इंडिया इसमें जो आर्थ क्या आता है वह किस कारण से आता है मद महादिपिये पेटी के होने के कारण अब देखिए हमने मुख रुप से तीन हमने में में तीन आपको बताया पहला क्या बताया परसांत महासागरीय पेटी दूसरा है आपका माहासागर नीचे का इधर आपा देगे तो मध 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 मतलब सेंटर और महाद भीपी मतलब यह मन्धवी क्रूप बीच से खीची गई in है खीची यह कालपनिक रूप से है यह इसके अंदर की जो बेस है जो प्लेट है वो दो अलग-अलग पेटियों के बीच में इसली से मद महां भी पिए पेटी का गया तो में तो यह हो गया आपके अब उसके बाद छोटे-छोटे जो हमने प्लेटे वाद आई वह कौन-कौन प्रसांत महां से पीटी के बीच के वाद यहां में लगवाग यह हमें अप्रत्यक्स टूर्प से मैं बड़ और प्रसांत दे रहीं यह अंदर में है। यह नहीं इसका अंदर के भाग है इसको बलते हैं KOCOS मेक्सिको और प्रसांत महाजगरी के बीच की भाग है चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-पेटियां है लेकिन आपस में टकराती है तो वह बहुत पहुंचे लगते हैं जोटे-पायरा इंडवॉफ्य क्निशन ओंधा दर होगया है इसके वाद बर्मा पेटी हो गया इधर आप ढके सुम्ड़ा पेटि ये जो जडचनी चीन सागर के बीच में है सुंडा सुंडा पेटी और फिलिपिन के पास है फिलिपिन्स पेटी यह छोटे-छोटे पेटियां लेकिन नुकसान इनके बहुत ज्यादा हो जाता है कभी-कभी फिर उसके बाद आप आप आए जो अन्तार्टिका महासागर है या महादविफ है यहां अब भुकम का संभावना नहीं है क्योंकि यहां को प्लेटी नहीं यह आपसमें टकरा है तो अभी हमने आपको जो पेटिया बताए वह कौन-कौन सी है आप देख लीजिए बड़ी पेटिया है प्रसांत महासागरी पेटी अट्लांटिक महासागरी पेटी और यह आपका म कि अब्धिर सेच आपको पता होगा कि प्लेटे आपस में क्या ओर रही है कि यह दूसरे से तकरा रही है तो यह मुझा है और यह और एक जगह क्ताम है अटलांटिक महासागर्ये देख नगं मासागर्य पेटिमें क्या है प्लेटे अपसमें दूर हट रही यह एक कि प्लीटे आपस में दूर भाग रहें ये से अबसारी होते हैं आए τι रीज या कटक रिजक या कटक को कि आप को आप इसको और वारे में जा ले कि पूछता है गजाम के लुए-rift में गान पंवसके कारण। भूभांग व settक भूभाग जो अब झालता है व्यां कि यह तिनकल सकते हैं अबसारी के कारण। तो इखुंधर पेमा स५ट्ष है बहुत बड़ा पाइजाता है छोह सबसे बड़ा दुनिया के सबसे लम्मा टत यहीं है अफ्रीका के पास एक जगह is field and टो से यह अलग रहा है कि है जो से सड़ में शिंन आधिट जिसके कारण जो है दीरे-दीरे दरारे बढ़ रही है और इससे भी आपका बदलब बहुत सकते हैं कि यह एक भुकम्प पेटी के रूप में दीरे-दीरे उत्पर रहा है तो इससे अलाकि भुकम पनाके जुआला मुखी और यह ताइप का जो कटक और रिज बन सकता है लेक जहां पर कोई भी भुकम्प नहीं आ सकता है नहीं आने की सम्हावनाई तो वह क्या है अंटार्क्टी का महाद्वीप है जहां पर कोई पहाड़ी कोई अंदर में बतला प्लेटी नहीं जो आपस में टकराए तो चलिए मैं एक बार रिलाइज करा देता हूं आपको तो चलिए ऐनिए तो जां करें आपकेशनी महाद्वीप ओतलाुत से लुक्तवादवास पहले हैं और गाजशनी महाद supplies इस प्रमिमद्वीप है आने वाले देश आते हैं इसके चपेट में साथी ही इसने इधर भी और इधर आपके रूस और जापान है जापान की प्रसांद महासागर है तो यह प्रसांद महासागर दोनों साइड से इसकी टकराब होती है और यह एक ऐसा महादीप है महासागर है जिसमें भूकम्प और जुवाला मुखी दोनों आने के कारण इसे रिंग और फायर भी कहा जाता है प्रसांद महासागर में ही भूकम्प आता रहता है तो अब आपसे हम अगर यह पूछ दे कि फुका प्लेट कहां पड़ती है तो आप अब आसकते हैं यूएस से के इसके बाद आपका फुकोस प्लेट मेक्सिको पेरू नाजगा और यह जो शेतर है यह प्रसांद महासाग प्लेट की बीच में है तो आप ऐसे बोल सकते हैं यूणा एक शिक deserving gueे जो यहां पिर चुका और यह शिऑं-प यह प्लेट के प्लेट टकर रही है यह और यहां पर अफुद्य और मंध महाधिपियच तकर रही है जिसके कारण अरह कुई आने के कारण साथ में यहीं होता है कि जो पहाड का निर्मान होता है प्रवतिये पहाड जो भी निर्मान होता है इसी कारणों से होता है तो सबसे ज्यादा हमारे यहां तो इस कारण से आ रहा है हमारे बिल्कुल इंडिया के सटे हुए नेपाल भाग से होते हुए इसमें आपको जमुकस्मीर भी आता है हिमाचल प्रदेश प्याता उत्रखन भी आता है उसके बाद हल्का यूपी से जटा हुआ बिहार से वेल्ट आता है उसके साथ में यहां पर भी छहते पड़ता है जिसका नाम है आपका गुजरात में भी एक घटना घटी थी जिसमें जो जगह है जिसका नाम है आपका कच का मैदान है आपका अब प्रोपर जगह की बात करें तो बुज कच का मैदान है वहां पर एक जगह है भुज जोंकी गुजरात पर पड़ता है भुज और इसी लिए मतलब इसको कंपन भी भोलते हैं भुबड़ते यह घुज आपता देपताई 26 दुजरेग को जिस दिन यहां पर पूरी पूरी खतम कर देगा है वहां पर सबसे इतना ज्यादा बीनास होगा जिस जगह पर वह च्छेत्र आ रहा है जैसे आप यहां देख लें यह वाला बिल्कुल बेट उसी के आ रहा है तो नेपाल में अर्थफिक ज्यादा होता है अभी हाल फिलाव में घटना घटी है उसके बारे में चर्शा करूंगा साथ में अब यह जा लेते हैं हमने आपको सारा जैसे जगह का नाम बता दिया और हम से हमारे महारे हां जाती है की इसते आपका बुकं से आने वाले जो जिसका आते हैं यह कलियर होते हैं साथ वह हम जा लेते हैं कि इसको मापने के लिए जो मसीन है ग्राफ है वह कौन है इसका अध्यान को क्या बोलते हैं तो यह जान लेते हैं थोड़ा सा भूखंप के जानने का जो मुख रूप से जो आज के डेट में कई तरह के उपकरने मतलब अध्यान हम लोग करते हैं जिसमें मुख रूप से रिक्टर स्केल यह बैज्यानिक है निस्तो हैं यह घ्रत्र करना जिसमें एक से नौ तब का रेटिंग होता है और तो एक मतलब सबसे कम उससे ज़्यादा दो दो से ज़्यादा तीन ऐसे करके सेविन तक तो लगभग नॉर्मल माना जाता है तो शेई बोल सकते हैं क्या आज कर छे पर नीजिया बिल्दिंग है तो छे तक तक तो नॉर्मल है उसके बाद जहां क्या होती है और बहुत तो हैं दबगा नावने कारे कर रहे हैं तो यह मसीन को जो में इसको क्या बोलेंगे सिस्मो मीटर और यह जो ग्राफ को प्रण ग्राफ अ फिस्तमु सिस्मो मेटर और अब यह सीन नावनेक्ट चाहिए करेंगे यानि की लर्न करेंगे इसके अध्य को क्या बोलेंगे सिस्मो वूजे ओंधrà, अध्य क्या बोलेंग है, सिस्मो लॉजे, अब उसके बाद इसके जो ग्राफ और इसके शेल है उसके बार हम जान लेते हैं तो मुख रूपसे जो हमारे हां पैमाना है वो में तीन तरह के ऐसे खुजा गया है रोशी फेरस मार केविए और फिसला है जो Rektor स्केल तो में हम आज जो जानकरी लेंगे एक होता है रोशी फेरस इस कर दो इसको बोलते हैं उसके बाद है रिक्टर रिक्टर तो गलत था इसको काट दिया गया है ऐसे इसकी जानकारी हमें पर नहीं हो पता था तो हम रोसी फेरस को खड़ा देते हैं उसके आदा है मारकेली जो स्केल महपा गया है तो एक पूर्वा अनुमान था मतलब कह सकते हैं कि अगर किसी अस्थान पर भुकंप इस बार आया अगर दस घर गी रहे हैं तो अगले बार में अगर बारा घर गी रहे हैं तो इसका मतलब यह है इसके तुल्ला में इसकी जो की एक हाला किया मतलब यह पहले से लीटिन था? वह एक से लेके बारा तकी थी एक से बारा तक कि यह भी मतलब बुकंप आने के बाद अगर नहीं था इसको भी खारिश कर दिया गया अब बूरी बढ़न मापती है वह किसे रिक्टर स्केल का जो विस्कार था किस ने किया था 1935 में रिक्टर महोदे ने किया था इनका नाम या था जाल्स रिक्टर यह अमेरिका का बहुत है यह अधिका नी थे और इन्होंने अपने स्केल पर एक से लेके दस तक की रेटिंग बताई हाला कि पूरी तरह से एक्जाम में अगर पूछा जाएगा तब दस में आप बता सकते हैं नहीं तो आपको नौ तक का ही उसमें रेटिंग इलता है और जो सबसे जो बहुत सकते हैं कि रियर्स्ट जो मतलब लाश्ट की इदम बिल्कुर स्कती है तो वह कहां तक मापा जाता तो दस तक लेकिन इसमें जो है आपको कई किताबों में नौ तक ही मिलेगा कि रिक्टर स्केल के पैमाना है वह नौ तक है लेकिन रियर्स्ट अगर पूछ दे तो आप दस बता सकते ह है जब पूरा मतलब के डीपली कोई एक्जाम हो ऐसा ताव लेकिन एक से नौ तक होता है और इसमें एक से लेके नौ तक की जो रिटिंग होती है जैसे एक बाद में दो दो पर तीन चार पांच है तो यह जो बोलता है कि जैसे अभी का अगर माने देख छे रिटिंग और इसके बीच का गैप तो आपको एक का ही दिख रहा है मगर इससे बोला जाता है कि इसका जो पैजुवल्टि जागता है इसके तुना में इससे 10 गुना अधिक है मतलब आप बोल सकते हैं यह पुराना वाला जो मतलब रेटिंग जो होती है मतलब कम रेटिंग बढ़े पावरफुल बताते हैं आप देख्यांगे भुकम अभी हल्पलाब में आता है तो 6.4 तो 6.5 पॉइंट वेशलता है यह 10 के बराबर कहीं बता रहा है इसलिए यह बीच कहीं अनुवान ऐसे लगा जाता है तो यह रिटरा स्केल का क्या था कि एक से नौता का रेटिंग होता ह और इसमें लगभाव छे तक का तो स्ट है जो अगर बिल्कुल सेंटर में पड़ेगा जहां पर अधीकेंजरा है वहां तो के अगर आता है तो थोड़ा कम होगा जटका महसूस होगा मगर के जोड़ी नहीं होगी इसमें क्या है साथ तक का नौर्मन मान के चलिए साथ से न एंडिया में जो मैजि उसके में में हमने बताया था है उस्षे में किस तरह से बूकम्प्यी जोन करने धारन हुआ है तो हम आपको कुछ बताया भी था उसके फिर लिए पर दुवारा बता देता हूं इंडिया मैप में उपश्नवाघा है उसकित झाल झाल तो लगभग यह बेंट जो आप मानके चल रहे हैं यहां पे हमारा मध्य महाद्वीव यह पेटी निकला है जो कि नेपाल से होते हुए हमारे पूर्वी देशों में जिसमें आपका उनाचल प्रदेशा और यह सब मिल जाते हैं तो यहां पे ज्यादा ही नुकसान होता है तो और इदर हो गया आपका पूरी की पूरी यह बेल्ट ना सेवन सिस्टन जितने हैं सभी उसके बाद इस बेल्ट पे थोड़ा साथा जो कि बिहार और नेपाल की बीच का बेल्ट आता है तो यह वाले सारे जोन जो हमने जिसके बारे बोला जोन इसको भुकंपिय जोन बोलत इंडिया की बात करें तो इंडिया में हमारा एक सेले के पांच तक कहां-कहां है तो उसकी माता रहा हूं कि ला लो इसको बिदाव मिलकर एक नम्मर को अधान मतलब यह हलका ही कंपना आएगा तो उसका कोई है नहीं बाकी जो सुरू कि यह गया जो इतने से दो सिर शूरू किया गया जोन स्थ और बांस तक तक किया गया है यारी पांस मतलब स्थ सबसे ज़्यादा और दो दो ज्वेसे तो जैसे से उनक होगा तो आपको डो में आएगा साथ से अगर की रहो गांतलब साथ मत इक खत्रा माझे यहां और आट से नौ की बीच की तिवर्ता होगी जैसे ही माचल प्रदेश और नौर्थ इस्ट के जितने कि देश है इधर राज्य है वह सारे कितने में आएंगे जोन 5 में आएंगे तो इस परकार से हमने जोन किया अब इसमें एकजाम के देश्टी से जो पूछे जाते हैं वो दो चीजी और है उसको भी जानें जींग एक होता है आईसो सिस्मा लाइन और इक होता है होगमो कि चीजमा लाइन के मतलब अगर्ब जगाल न सामान तयव्रता जैसे यहान जहां पे जो स्पीड में आए है उसी साथ से यालिक समा kidnapped в तावाया सिर्थाформा ति मिलाने वाली स्थान को हम लोग एक जागा जैसे मुंट्रों में भुकंप आया बहुत अपना और दूसरे देश में जैसे हैं नेपाल में आया उसके बाद चाहिना में इस तरह से अगर तीनों जगा पर आया और इसकी समानती ब्रता है जैसे जगान आपका साइट में फिलिपीन से इधर आ गया तो अगर एक ही स्पीड है समानती प्रता है 7.5 और यहां प्रिया आ गया अगर हम यहां यहां और यहां ऐसे मिलाते हैं उसके बाद यहां के अगर स्पीड 7.2 होगी तो यह नहीं मिलेगा इसमें यह यह लाइनिक की उखीची गई जो सम समय में फोग्या यहां जैसे मिले जैसे अगर यह भी आया बाररा बजे यहां ओर यहां spirit और यहां बजय हैए तो हमकी नागे तो हमारी लाइन यह होगी यह 11 बज़े वाली की साथ नहीं मिलेगी जो 12 बज़े होगी उसके साथ मिलेगी इसको बोलता है हम पूछे जाने वाले इन फ्यूचर बहुत एक्जाम में पूछे जाएंगे क्योंकि इसके बारे बहुत कम लोग को पता होता है फिर आगे आते हैं कि अगर पुर्वानमान पॉकंप का अगर लगाने अगर संभव होता तो अभी तक हम कितनी काज्योल्ट्प से बच जाते हैं वहाँ इसके बारे में कुछ फ़द तक यह जान सकते हैं कि कुछ बदलाव होता है वाता वब्लाव होता है कि सबसे पहले रेड़ायों रेड़ाउन गेस जो है हमारे बाता बरन में फैलने लगता है जब हुकम आने की समभबना होती है तो रेड़ाउन गेस अचानक से बाता बरन में फैल जाती है दूसरा आता है बढ़ना और तीसरा होता है जानवरों के हरकत में जानवरों के हरकतों में बदला मतलब अगर देखा जाया तो कुछ ऐसी जानवर होते हैं जैसे ऑर यह सब 20 से कम कि ध्रवनी को सुन सकते हैं अचानक से पढ़ जाना जानवरों के हरकतों में चेंजिंग होना यह हमारे मुखरूप बदलाव आते हैं, जब भुकंप आने वाला होता है, तब, अब हम जान लिते हैं, मुखरूप से कुछ बचाब, जो हम लोग हुकंप के द दौरान कर सकते हैं, तो बचाब कींहिए होगी? बचाव, चाहिए बचाव में क्या है, दो तीन तरह की बचावा ह्यों सकती, भई पहले तो आप खुद से सुरक्शित हो जाएए जैसे कहने सकते हैं, भूकंप आने से पहले की सुरक्षा और दूसरा, भूकंप जब आ चुका है तब की सुर्क्षा, तीसरा, भूकंप आ तो यह तीनों कंडिशन बन सकती हैं तो सबसे पहले हम यह जा लेते हैं बचाव तीन तरह की कौन-कौन सी होगी पहला अगर भुकम के दोरान है अब है अगर भुकम आ चुकी हम अभी घर में यह जहां ही है तो उसकी की इसी समय क्या करें और उसके लिए अगर भुकम के बाद क्या करें तो देखिए इसमें आप खुद तो सकते हैं इसमें बहुत ज्यादा वह नहीं तो बचा में क्या है पहला घर की जो दिवारे मजबुत बनाइए कई गर घर के बीच में डरार आजाती है तो उनको समय से ठीक कराएं और हो सकता है जो सीसे जैसे घरों के अंदर में जो सीसे की दरवाजे होते हैं उसको मतलब कोसिस करें कि वह ऐसे जगा पर बनाया जहां पर आदमी जो है आना जाना कम हो जैसे अचानक से भुकम आया तो सीसे टूटके इंसान को यह किसी भी जानवर को लग सकता है तो ऐसी स्थिति में कम से कम का अचाओ का भर में उसको करें और तो यहां पर आदमी काना जाना कम रहें फिर उसके बाद जैसे भर में हम लोग घूमर लगाते हैं जो बहर के डिक्रेशन के लिए तो लाइटिंग वाली सुधाय जो होती है उसको हम ठीक करें फिर उसके बाद पंखा जैसे पंखा बेनाना जाना कम हो फिर और बहुत कई चीज़ा जैसे जो हम लोग घर में घैस चुला करते हैं गैस चूला और इस्सीटिसे जो चलने वारी चीज़ें उसको बिल्कुल फिट रखें भीस कि उसों दिवाल में टाइट करके रखें जैसे बड़में आपड़ारिकार भार्में बनती है तो बुकांप वाली प्रभावी छेत्र में पहले से जो सिफ्टी दिया जाना बहुत ज़रूरी है कि ग्यास टंकी को आप क्या करें दिवाल से मांट कर दें उसको मतलब टांगने के जब नीचे ही उसके साथ नट बोल्ट के साथ या किसी चैन के माध्यम से जो दिव बुकांप अगर आये किसी चीज के गिरने के कारण उसमें ब्लास्टिंग ना हो इस टाइप की चीज है किट नासक हो घर में अगर बुकांप आ गया इनकेस पहली के नहीं करेंगे तो क्या वागा किट नासक के गीरा हो समान वो फट गया विस्तार हो गया घर में पूरी व बसना चाहिए तो उसके बाद आपको है कि जैसे कहीं अगर हम घर से यह तो घर की स्थितियां ऐसे हमने बनती है घर से बाहर में है तो आप वर ब्रीज जो है उसके पास ना रहें दूर रहें उससे पेड़ पौधा टेलिफॉन बिजली यह लाइंटे से जो है कनेक्शन हो किस तरह सरा चाहिए फिर उसके बाद आते हैं जो किताब हम लोग रखते हैं बुक से बोलते हैं वह सब जो है उसको भी चोटित होना ना पड़े तो चलिए यह थी हमारे पहले की बात अब अंदर की बात आतीक जैसे बुकम्प आ चुका है और हम अगर घर अंदर में हैं दरारों के ब्रचों के बहुत है कि जमीन झुक में जाएं और मजबूत चीजे जैसे हमारे चारपाई कोई उसके बाद आपके कोई के मतलब कारण होती दूसरे में तो कि जीच की घैप बनने की पूरी समवबना होती है ज्यादा तरक्यसों में वह चला गया तब तो नहीं बन पाएगा लेकिन एक साइड दूसरे साइड में बन पाएगा तो वहां पर क्या है आप धरारों के बीच में बनता है वहां पर जुक के आप लेटके बच सकते हैं हालाकि नुकसान हो सकता है लेकि फिर भी अगर बिल्कुल घर में हैं और अचानक से आजये तब यह किसी ऐसी चीज में अगर भुकम में फस गये हो उसकी विस्तिति आगी तो आप घर की जो बाहरे हैं तारे हैं वह सब पूरी तरह से ओके ना रखें और बात की बात करें तो उसमें क्या है अगर हम फस गये तो डिवाल पे लेटे वह हैं और जो घर के अंदर में सीटी हो य और ना धूर उड़ाएं क्योंकि वैसी स्थितिन क्या होता है इसे होती है तो ब्रहां में फैल जाती है जिससे आप भुखता है थे जो इकनीव हो जाए तो आप पेड़ से थोड़ा सा आप आप अपने गाड़ी दे ल ense कर घर हो जा जा एक और एक और यह तो गाड़ी में और जब तक भुकम साथ नहों तब तक आगे ना सफर करें फिर उसके बाद आता है कि आप अगर मतलब माचीज की तीली हो या इस टाइब की चीज़ें हो ना जलाएं वेफस गये हो तो मुझ से कपड़े थोड़ा जो है ना ले उसके चलते आप कपड़े रखने ताकि दरना घुटी आपका पाइप और डिवार ऐसी कोई चीज़ें वहां पे तो वहां से आप उसको तपाएं आवाज दें ताकि आपको ढूंड सके उसके बाद क्या है कांच और तस्वीर ऐसी कर लेते हैं की आ है मिस्तिवेशंगा है सबसे जाने आते हैं की गुजरात के भुज में आपको बता है ता गुजरात के भुज में कुजरात के भुज में लगवग 12,000 के आसपास कैजवल्टी हुई थी लोगों की और यह यह स्पीड थी इसकी 7.7 7.7 के आसपास था यह इसमें जो कैजवल्टी हुई थी आपको मर बता दिया और देट थी 26 जनवड़ी 2,000 साथ ही इसके बाद आया था 7.8 के स्पीड से तुर्की में तुर्की में तुर्की में आया था और लगवग तुर्की के जगह है जिसका नाम है कहार नमारस हजीब सा नाम है कहार नमारस ऐसा नाम है तो यहां पर लगवग आपका कैजवल्टी हुआ था कितना साड़ेजार के आसपास यह तुर्की का है और यह जो डेट थी वो थी आपकी 6 फरवरी यहां आया थी अ च्छे जनवरी और यहां आया थी तुर्की के पास आया था तुर्की में आखना कहार का नाम कीशियो फिलाल में थी निवंबर को 2 संकरनाद इसकी जो स्पीड है 6.4 के आस Wasthi यॖा का नाम था ये जाजर कोट में जगा का ढखता है जाजर कोट में पराइब और लामी डाडा लाँ डाडा और जगह है ये नेपाल के भुवूल वीडर मतलब जो मतलब नहीं क्यों सेंटर हुएं वहाँ से इसका पता चला कि नपाल के जाधर कोड में ऐसका दता और जगह का नाम था क्या लारी- लामी डाडा जगा का नाम है यह नेपाल में पड़ता है और साथ में इसका जो नेपाल था लेकिन हमारे यहां जैसे दिल्ली इंच्यार में भुकम्ट की जो है तिवरता इसकी देखी गए थी और इसे कुछ खास इंडिया में तो केजोएटी नहीं हुई थी पर नेपाल में आप देख सकते हैं 139 आपने बहुत हैं ज्यादा नहीं है तो इस परकार से हमारा समाप्त होता है धन्यवाद आपने वाच किया आपको काफी इसमें जिके जिए और इसके जो भी टॉपिक्स में प्रॉब्लम रहा होगा किलियर हो गया होगा बाकी मैं आपको इसे जूरी म आपको मैं यह बता देता हूं कि यह जो ग्राफ के माधिशन से आपने देखा होगा इसमें वीडियो आपको काफी किलियर हो गया होगे तो हमारे वीडियो बढ़े है पाकिस्तरा का मैं सेशन आपके लेता रहूंगा बीच बीच में धन्यवाद